डियर फ्रेंड्स, वेलकम बैक. एक परेशान होने वाला बात यह है कि IBPS RRB पीओ का एग्जाम है। एग्जाम है ये तो ठीक है, लेकिन उस एग्जाम सेंटर तक कैसे पहुँचा जाए, क्योंकि पूरे भारत में जो तेज बारिश का बात किया जा रहा है वो अलग-अलग सेंटर में कैंडिडेट को पहुँचना है कि वो कोई 100 किलोमीटर दूर है तो कोई 200, कोई 500। अब उस सेंटर तक पहुँचना उनके लिए शायद अभी संभव नहीं हो पा रहा है क्योंकि उनके पास कोई साधन नहीं है। इस केस में क्या किया जाए उन कैंडिडेट के लिए जो कि पूरे साल भर मेहनत किए हैं, इस एग्जाम के लिए वेट किए हैं और पूरी कड़ी मेहनत के साथ उन्होंने अपना प्रिपरेशन किया है। अगर देखो कोई पर्टिकुलर एग्जाम सेंटर ही कैंसिल हो जाता है तो फिर वो अलग है, लेकिन जहाँ एग्जाम कंडक्ट हो रहा है और वहाँ तक आप नहीं पहुँच पाए तो आपका लॉस हो जाता है। तो इस सिचुएशन में क्या किया जाए, क्योंकि बहुत सारे ऐसे सेंटर देख रहे होंगे जहाँ भारी बारिश के कारण शायद एग्जाम कंडक्ट करा पाना ही संभव नहीं है, तो वो तो एग्जाम सेंटर आपका कैंसिल होगा, आपका एग्जाम वापस से लिया जाएगा। लेकिन कुछ ऐसे भी कैंडिडेट होंगे जो कि इस एग्जाम में शायद नहीं पहुँच पाएँगे। तो बस यही छोटा सा एक उम्मीद है और आप लोग भी यही लेके चलो कि किसी भी तरीके से आप एटलीस्ट उस एग्जाम सेंटर तक पहुँच जाओ, क्योंकि आप अगर पहुँच जाते हो और एग्जाम दे देते हो तो आपका मेहनत जो है वो बेकार नहीं जाएगा। अदरवाइज आप इसे ऊपर वाले के ऊपर छोड़ सकते हो, क्योंकि जो होना है वो तो होके ही रहेगा। लेकिन बहुत सारे ऐसे कैंडिडेट हैं जिनके साथ ये कंसर्न है और जो सोच रहे हैं कि कैसे उस प्लेस तक पहुँचा जाए, कैसे उस एग्जामिनेशन सेंटर तक पहुँचा जाए। और इसके बारे में माय डियर फ्रेंड्स, अगर आप लोग इस दुविधा में फंसे हो या फिर ऐसे कुछ सिचुएशन में फंसे हो तो प्लीज़ कमेंट करके ज़रूर बताना, ताकि आपके इस आवाज़ को कहीं और या ऊपर तक पहुंचाया जाए।